जी नमस्ते दोस्तों यह एक सेट जो है हमारे पास आया हुआ है एल जी का और यह आप देखें यह इस्टेंड वाइप पॉजिशन में रेन इंडिकेटर इसमें आ रहा है इसको जो हम ओन कर रहे हैं तो यह ओन नहीं हो रहा है ठीक है तो इस बोर्ड में स्टेंड वाइप का प्रोवलम में हमको समयना यह है कि स्टेंड वाइप है क्या स्टेंड वाइप मतलब यह हमारा प्रोसेसर है यह काम नहीं कर रहा है अगर प्रोसेसर हमारा सही काम करेगा तो सेट ओन हो जाएगा अब प्रोसेसर काम सही नहीं कर रहा है इसका मतलब क्या है कि या तो इससे रिलेटेट कोई नहीं कोई सप्लाई में प्रोवलम है या इससे रिलेटेट किसी मेमरी सिस्टम में प्रोवलम है या फिर यह प्रोस इग्नोर कर दें यह एक RF टुनर है इसको इग्नोर कर दें यह साउंड सेक्षन है इसको इग्नोर कर दें बाकी का सेक्षन अगर आप देखें अगर यहां से यहां तक का सेक्षन अगर आप देखते हो तो इसमें आप देखोगे कि इसमें कुछ रेगुलेटर्स आपको दिख रहे हैं है ंस रहे हैं कुछ रहलोसर आपको दिख रहे हैं ज ईएक रहोयोटर यह एह और चाहले से इसके 그 बाद में एक प्रोसेसर लगी है इसके बाद में लगा है इस system यहां पर एक fles i.c लगी है है यहां पर एक memory i.c लगी है इसकी और यहां पर यह nand flash i.c लगी है nand flash इस तरीके की रहती है 48 pin की ic ही है nand flash में एक तरफ यह control signals जाते हैं और एक तरफ यह data line होती है इसके वीडियो आपको पिछले सेशन में दे चुका हूँ, कि नैन फिलेस की जो वायरिंग रहती है, पिन आउट रहता है, किस तरीके से रहता है, कैसे कनेक्शन इसके प्रोसेसर से रहते हैं, यह पूरी डिटेल्स में आपको अलड़ी पहला ही दे चुका हूँ, तो देखें, सब सबसे पहले हम रेगुलेटर्स पर ध्यान देंगे, सबसे पहले जो हमको सप्लाईयां चाहिएंगी, उन पर हम ध्यान देंगे, और सप्लाईयां चेक करेंगे, जिस दूस्तों चलिए, सप्लाईयां चेक करते हैं, सबसे पहले हम 19 वोल्ट की सप्लाई चेक करते हैं, यह 19 बीरा वोल्ट भी यहां पर मिल रहा है यह पैशल सप्लाई को जाता है पयरा बॉल्ट वो सप्लाई जही है उसके बाद में 5 बोल्ट की सप्लाई देख लेते हैं और देखें Yep I बोल्ट की सप्लाई भी परफेक्ट है कि ओर यहां पर बन इन जू बोल्ट मिलेगा देखें यहां पे 1.12 volt मिल रहा है यह भी ठीक है यह supply भी आपकी okay है ठीक है तो 3.3 volt भी देखें यहां मिलेगा आपको इस कोयल पे देखें, 3.3 बोल्ट भी मिल रहा है आपे, इस कोयल पे, यह 3.3 बोल्ट भी ओके है, फिलेस के pin number 8 पे देखते हैं, supply है या नहीं है, pin number 8, देखें, यहां पे भी 3.3 बोल्ट प्रिजेक्ट है, इसका मतलब यह भी ठीक है, अब भी आजाते हैं, हम memory IC पे, इसके भी pin number 8 पर supply आने चाहिए 3.3 volt देखें ये भी 3.3 volt आ रही है यहां पर memory IC पर भी NAND फिलेस भी 3.3 volt से काम करती है pin number 37 पर positive supply रहती है pin number 12 पर positive supply 3.3 volt रहती है देखें ये भी 3.3 volt आ रहा है इसमें भी इसका मतलब ये जो stand-wise supply है इसकी अब देखें memory सिस्टम की supply में NAND फिलेस की जो supply है वो हमको मिल रही है जो फिलेस है उसकी supply मिल रही है memory की supply भी मिल रही है 1.2 और 3.3 volt supply भी परोसेसर को मिल रही है अभी एक चुछ चीज रह गई वो रह गई आपकी RAM की supply तो RAM की supply अभी भी कहीं दिखाई नहीं दे रही है यह regulator लगा हुआ है एक यह RAM की supply के लिए तो यहां पे supply हमको मिलना चाहिए तेखें यहां पे हमको कोई supply नहीं मिल रही है RAM supply तो यह 11-17 सीरीज का adjustable regulator है इनपुट पिन यह है इसकी यहां पे चेक करते हैं यहां पे देखें 3.3 वोल्ट इन हो रहे हैं तो आउटपुट हमको मिलना चाहिए यहां पे और यहां पे आउटपुट हमको कोई नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब यह regulator हमारा काम नहीं कर रहा है इसका reference spin है क्योंकि adjustable regulator है तो यह reference spin है तो reference spin पे देखें यहां पर भी कोई voltage नहीं मिल रहा है आपको इसका मतलब यह है कि यह जो regulator है आपका काम ही नहीं कर रहा है अगर इसमें input supply नहीं होती तो हम मान सकते थे कि हां कुछ दिक्कत हो सकती है पर यह input supply होने के बाद भी output हमको कुछ नहीं दे रहा है इसका मतलब सीधा सही है कि यह regulator काम नहीं कर रहा है अच्छा इसमें कुछ sorting अगर होती तो यह voltage drop हो रही होती 3.3 volt पर यह drop भी नहीं है यह stable खड़ी होई है रेगुलेटर को अगर चूपके देखें आप तो यह गरम भी नहीं हो रहा है इसका मतलब sorting नहीं है यह regulator ही काम नहीं कर रहा है अब हम यह regulator change करेंगे फिर आगे देखते हैं जी दोस्तों देखें हमने यह जो adjustable regulator था यह हमने यहां लगा दिया है और अब हम यहां voltage भी चेक कर लेते हैं कि यह जो adjustable regulator है इसको लगाने के बाद इस जगा कितने volt आ रहे हैं जो देखी adjustable regulator है इसके input पर देखो आप 3.3 volt है और output पर देखो यह इसकी जो RAM की supply है 1.5 volt यह आ गई है और इसके आने से हमारा जो RAM memory है वो काम करने लगी है जो की IC में inbuilt ही है RAM memory इस IC के अंदर ही inbuilt है RAM memory आपको बाहर कहीं नहीं दिख रही है यहां पर flash है यह इप्रोम है और यह यह बाद में change करने पड़ेंगे तो यह देखें यह set हमारा own हो गया है इसको इतना करने है कैसे उसको देखना होता है सबसे पहले regulators क्योंकि इसको काम करने के लिए supply की जरूवत है और memory system को काम करने के लिए supply की जरूवत है तो सबसे पहले आपको processor की supply चेक करने है प्रोसेसर की supply ठीक है तो memory system की supply चेक कीजिए memory system की supply है प्रोसेसर की supply है तो आपके processor को काम करना ही चाहिए फिर आप software की ओर द्यान दे पर यहां पर हमने देखा कि पहले ही step में जो regulator था वो खराब था हमारे memory system से related regulator था वो उसको बदलने से हमारा यह काम डेडियो हो गया थैंक्यू दोस्तों